नमस्कार, घटना चक्र में आपका स्वागत है। मैं हूँ विपुल सिंह और हर रोज की तरह आज भी हम हाजिर हैं कुछ खास मुद्दों के साथ और तमाम हमारे पैनलिस्ट के साथ। उन मुद्दों को समझेंगे और देखेंगे कि क्या कुछ उसके भविष्य में परिणाम निकल सकते हैं। देखते हैं क्या कुछ खास है एजेंडे में।
नामांकन के आखिरी दिन दिग्गजों ने भरे पर्चे, जीतकर सरकार बनाने के अपने अपने दावे। बड़ा सवाल, किसमें कितना है दम। और प्रधानमंत्री की Jan Dhan Yojana Guinness book of world record में दर्ज, साढ़े ग्यारह करोड़ से ज्यादा लोगों ने खुलवाए बैंक खाते। बड़ा सवाल, क्या फाइनेंशियल इंक्लूजन का बनेगा सबसे प्रभावी टूल?
तो दो खास एजेंडे आज के हैं। पहला एजेंडा, दिल्ली चुनाव में आज जो तमाम दिग्गज थे, जो मुख्यमंत्री पद के दावेदार हैं, उन्होंने आज अपना नामांकन दाखिल किया है। पहले आप तमाम एक्सपर्ट को रूबरू कराएं, उससे पहले जरा आपको सुनाते हैं नामांकन दाखिल करने के बाद क्या कुछ कहा अरविंद केजरीवाल ने, क्या कुछ कहा किरण बेदी ने। आइए जरा पहले नामांकन के बाद उनके बयानों को सुनते हैं।
लोग मन बना चुके हैं कि आम आदमी पार्टी को दोबारा लाना है और इस बार पूरे बहुमत से लाना है। एक बार पाँच साल के लिए पूरा मौका आम आदमी पार्टी को देना है और लोग मन बना चुके हैं।
पहला इम्तिहान फर्स्ट क्लास फर्स्ट में पास हो गया। पहला इम्तिहान pass, first class first, gold medal.
सभी पार्टियां अपने अपने दावे कर रही है। कांग्रेस कह रही है कि वो बहुमत के साथ आएगी, बीजेपी कह रही है वो बहुमत के साथ आएगी और आम आदमी पार्टी कह रही है वो बहुमत के साथ आएगी। क्या कुछ स्थिति है दिल्ली की, बातचीत करते हैं। हमारे साथ तमाम खास मेहमान जुड़ चुके हैं। हमारे साथ प्रोफेसर एस के दत्ता साहब हैं और शास्त्री हैं, राजनीतिक विशेषज्ञ भी हैं। संजीव कुमार जी हमारे साथ हैं, नेता कांग्रेस पार्टी के। हमारे साथ हिमांशु शेखर जी हैं, वरिष्ठ पत्रकार। हमारे साथ दिलीप के सिंह मौजूद हैं, वरिष्ठ पत्रकार और ग्रुप एडिटर Jain Tv के। पहला सवाल दिलीप जी आपसे पूछना चाहेंगे, ये जो स्थिति अब देखने को मिल रही है, पिछले दिल्ली के जो चुनाव थे और अब की दिल्ली के चुनाव में तमाम स्थितियां परिस्थितियां बदल गई हैं, भ्रष्टाचार अब मुद्दा रहा नहीं, जन लोकपाल को लेकर के बातचीत हो नहीं रही है, कैसे आप देख रहे हैं तमाम पार्टियां अपने दावे कर रही हैं, तीनों के तीनों जो दिग्गज पार्टियां हैं वो अपने अपने दावे कर रही हैं, किसके दावे में कितना दम आप मान रहे हैं?
नहीं, बहुत स्वाभाविक है, दावे तो करेंगे क्योंकि तीनों पार्टियां मजबूती से चुनाव लड़ रही हैं, लेकिन इसमें कुछ चीज़ें तेरह और पंद्रह में जो अंतर है, उस समय अन्ना के आंदोलन से एक पार्टी निकली थी जिसका नाम था आम आदमी पार्टी। अब वो इन आ, साल भर में, साल से ज़्यादा में समय में अब वो आंदोलन नहीं है, अब वो एक विशुद्ध राजनीतिक पार्टी के तौर पे काम करते हुए इनको काफ़ी समय हो गया। कल तक आंदोलन करने वाले जो लोग उनके साथ, अब उनके साथ थे वो अब अलग अलग दिशा में है और अलग अलग आमने सामने भी है दिल्ली में। तो किरण बेदी और अरविंद केजरीवाल जो एक आंदोलन में साथ थे, अब एक आंदोलन से अपनी पार्टी बनाई, एक आंदोलन से निकल के दूसरे पार्टी में ज्वाइन करके मुख्यमंत्री पद के दावेदार हैं। तो आम आदमी पार्टी अब आंदोलन नहीं है और वो एक राजनीतिक दल और उनका जो रुख है तमाम मुद्दों पे और जिस तरह के भाषा, जिस तरह की शैली, जिस तरह के तिकड़म, जिस तरह के तमाम उनके जो सियासी हथकंडे हैं, उससे लड़ने के लिए बीजेपी ने उन्हीं के, जिसे कहते हैं ना एंटी एंटीबॉडीज निकालना, जो उसी के शरीर से या उसी के उसको, उस वायरस को खत्म करने के लिए आप उसी के शरीर से कुछ ऐसे चीज लेते हैं, फिर उसको एंटीबायोटिक बनाते हैं।
हम्म।
तो बीजेपी ने इस बार वही किया है।
हम्म।
अरविंद केजरीवाल से लड़ने के लिए अरविंद केजरीवाल के फौज में से उनके जो कुछ लोग थे उनको तोड़ के लाए हैं, उन्हीं के आंदोलन से कुछ निकले हुए लोगों को साथ जोड़ के अरविंद केजरीवाल से लड़ रहे हैं।
हम्म।
इस बीच में कांग्रेस पार्टी जो है, जो 2013 में अपने जो 10 साल का जो एंटी इनकम्बेंसी था, जिस तरह के वहां हालात थे, जो भ्रष्टाचार के थे, ये तमाम जो स्थितियां थी, कांग्रेस एक साल में जरा कम से कम 9 महीने में तमाम ठीकरा अब सिर्फ कांग्रेस के ऊपर नहीं फोड़ा जा सकता है।
जी। हम्म।
अब कांग्रेस की सरकार नहीं है, ना केंद्र में ना दिल्ली में, तो वो कम से कम सवाल खड़े जरूर कर सकते हैं। इसलिए जो लड़ाई है इस वक्त, ये दिलचस्प लड़ाई है।
हम्म।
और जहां तक है कि किसमें कितना दम है, तो ये तो अभी दावे हैं, दावों की हकीकत तो 10 फरवरी को पता चलेगा दमदार कौन है।
हम्म।
लेकिन जहां जो जमीनी स्थिति है इस वक्त तमाम पार्टियां मजबूती से लड़ रही है और कई अलग अलग चीजें हैं हमारे साथ और भी विशेषज्ञ हैं, जब वो बताएंगे।
जी। हम्म। उनसे, हाँ बिल्कुल, उनसे बातचीत करते हैं। हिमांशु जी, आपसे जानना चाहेंगे, जैसा कि अभी दिलीप जी ने कहा कि तमाम उन्हीं के योद्धाओं को लेकर के बीजेपी चुनाव लड़ रही है, एंटीबॉडीज कि उस उन्हीं के हथियार से उनको ही मारा जाए, ऐसा तो नहीं कि ये, ये हथियार जो है वो उल्टा पड़ रहा है। तमाम आज भी हम देख रहे हैं बीजेपी के दफ्तर के सामने तमाम प्रदर्शन हो रहे हैं कि काफ़ी बाहरी लोगों को टिकट दे दिया गया, नाराज़गी काफ़ी ज़्यादा है। आ, आपको लगता है कि ये ये बहुत लेट अनाउंसमेंट हुई है, जिस वजह से अब चुनाव में भी ज़्यादा समय नहीं है, तो लोगों का गुस्सा शांत होने में भी थोड़ा समय लगेगा, ये नुकसानदायक तो नहीं होगा बीजेपी के लिए?
ये मेरा अपना मानना है कि बीजेपी जिस तरीके से लॉन्ग जंप या हाई जंप में होता है कि आप कूदने के लिए या छलांग लगाने के लिए दस कदम पीछे से दौड़ना शुरू करते हैं, तो बीजेपी एक ऐसे समय में दौड़ना शुरू की है जो हमको लगता है कि जितनी ऊंचाई है उतनी छलांग लगाने के लिए जितनी दौड़ की आवश्यकता है उतनी दौड़ इस समय में लगा पाएगी।
हम्म। हम्म।
और एक ऐसे पर्सनैलिटी को उतारा है। इसको पॉलिटिक्स देखिए बहुत आसान नहीं है, पॉलिटिक्स आसान नहीं है और इसका मजा अरविंद केजरीवाल ने भी चखा है। अरविंद केजरीवाल भी भावावेश में आकर उन्होंने कुर्सी छोड़ी, फिर एहसास हुआ कि नहीं, जो अब घूम घूम के ये कह रहे हैं कि नहीं अब तो पाँच साल से पहले इस्तीफा नहीं दूँगा।
हम्म।
मतलब राजनीति की जो एक नफासत होती है, उसकी जो नज़ाकत होती है, उसको समझने के लिए थोड़ा वक्त चाहिए।
हम्म।
और मुझे लग रहा है कि किरण बेदी जी का दिल साफ है, ईमानदार हैं, छवि ऐसी है जिस पर कहीं कोई उंगली नहीं उठा सकता है। लेकिन राजनीति में कई बार ऐसी चीजें करनी होती हैं जिसकी अभ्यस्त किरण जी नहीं होंगी।
हम्म।
मुझे लग रहा है कि इसका कहीं ना कहीं नुकसान होगा। और जिस तरीके से लोग ये कहते हैं कि भाजपा अनुशासित पार्टी है, ठीक है, अनुशासन अपने जगह ठीक है। अनुशासित जब आप कहते हैं तो आप कंपैरिजन करते हैं दूसरी पार्टियों से, लेकिन ऐसा अनुशासन नहीं है जैसा भारतीय सेना में है कि जनरल ने कह दिया तो फिर उस पर कोई सवाल नहीं उठ सकते हैं।
हम्म।
यहाँ पर सवाल उठेंगे और उठ रहे हैं, जो तमाम मीडिया में भी चीजें दिख रही हैं। मुझे लग रहा है कि किरण बेदी जी के आने से कुछ हो न हो, एक तरीके से मोदी जी का जो विजय रथ है वो नहीं रुका है, ये भाजपा को कहने का मौका मिलेगा, क्योंकि भाजपा के लिए दिल्ली उतना महत्वपूर्ण नहीं है जितना बिहार और बंगाल है। और ये बिहार और बंगाल के चलते ये रणनीति अपनाई गई है कि, और उन लोगों ने ये भांप लिया था भाजपा ने कि आपसे निपटना बहुत आसान नहीं है, और उनको ये लगा कि कहीं अगर हम हार गए और मोदी जी के चेहरे के साथ हारे तो ये अगले राज्यों के चुनाव की रणनीति पर इसका असर पड़ेगा। तो मुझे लगता है कि दिल्ली एक बहाना है भाजपा के लिए, बिहार और बंगाल एक निशाना है।
हम्म फेस सेविंग है मोदी की, आप ये कह रहे हैं।
जी।
चलिए आपसे जानना चाहेंगे यहाँ पर अब आ, दत्ता साहब, आप कैसे देख रहे हैं दिल्ली के चुनाव को? कांग्रेस का भूमिका कैसे देख रहे हैं आप? क्योंकि बीजेपी हो या फिर आम आदमी पार्टी, दोनों ही कोशिश इस बात में कर रही है कि बीजेपी वर्सेस आम आदमी पार्टी हो, आम आदमी भी ये कोशिश कर रही है कांग्रेस को निगलेक्ट करके। क्या आपको लगता है कि एक जिस तरीके से कांग्रेस को निगलेक्ट किया जा रहा है, कांग्रेस एक छुपी ताकत के तौर पे वापसी कर सकती है क्या?
त्रिकोणीय लड़ाई तो बेशक नहीं है दिल्ली में। लड़ाई अगर है तो भाजपा और आम आदमी पार्टी के बीच में ही है। कुछ सीटें होंगे जहां पे त्रिकोणीय संभावना बन सकती है और वहां पे तीसरे पैदान पे कांग्रेस खड़ी है। हाँ, ये ज़रूर है कि बाकी जो सीट होंगे उन पे तीसरे पोजीशन पे बेशक कांग्रेस होगी या फिर छठा पोजीशन पे भी हो सकती है, क्योंकि अन्य भी और बहुत सारे दल हैं।
हम्म।
पर आ, आ, मुकाबला जो थर्ड पोजीशन के लिए होगा वो कांग्रेस या फिर अन्य दलों के बीच में होगा और कुछ जगहों पे तीसरे पे होगी, कुछ जगहों पे चौथे पे हो सकती है।
हम्म।
वो तो दस तारीख को पता चलेगा हकीकत क्या है।
हम्म।
कुछ आइसोलेटेड पॉकेट्स हैं दिल्ली में जहाँ पे पुश्तैनी कांग्रेसी वोट बैंक है, जैसे आपके पुराने दिल्ली के इलाके हैं या फिर ओखला साइड के इलाके, ट्रांस यमुना के कुछ एरिया हैं जहाँ पे कांग्रेस हमेशा मजबूत रही है और 2013 के कुशासन और एंटी इनकम्बेंसी का जब माहौल बना था उस दौरान भी इन सब जगह पे कांग्रेस ने अपनी सीटें रिटेन की थी दिल्ली असेंबली में।
हम्म। हम्म।
तो मैं समझता हूँ वहाँ पे शायद कुछ सीटें कांग्रेस जीत सकती है, पर मेरा मानना है कि जिस तरह का दुर्भाग्यपूर्ण परिस्थिति हुआ था पिछले दिल्ली चुनाव के दौरान कांग्रेस के लिए, शायद उससे थोड़ा बेटर पोजीशन आज की डेट में कांग्रेस का है, क्योंकि आम आदमी पार्टी की जो लहर थी दिल्ली में वो काफ़ी हद तक घटा है।
हम्म। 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 हम्म।
उनचास दिन का जो कुशासन रहा है अरविंद केजरीवाल का और जिस तरह से वो रणछोड़ की तरह भागे चुनावी मैदान से और शासन के मैदान से, वो दिल्ली के जनता ने कहीं ना कहीं पे उस चीज़ को बख्शा नहीं है। आज के डेट में चाहे कितना भी छाती फाड़ के घूम घूम के कहें कि पाँच साल का मौका मिलना चाहिए, पाँच साल का मौका दिल्ली की जनता देने के लिए तैयार है कि नहीं, ये सबसे बड़ा प्रश्न है।
हम्म।
दूसरी बात यह है कि आपको अगर दिया भी जाता है तो कोई विश्वास नहीं कर सकता है कि बीच में आप फिर धरना प्रदर्शन में बैठ नहीं जाएंगे या फिर आप दोबारा छोड़ के नहीं जाएंगे। तो इसलिए कहीं ना कहीं पे वो एक बहुत बड़ा प्रश्न चिन्ह है जो प्रश्न चिन्ह आम आदमी पार्टी के ऊपर लगा है। उसके चलते आम आदमी पार्टी के वोट शेयर का भी अगर देखा जाए या फिर पॉपुलैरिटी ग्राफ अगर देखा जाए तो काफ़ी हद तक कम हुआ है पिछले चुनाव के मुकाबले के दौरान।
जी।
मैं समझता हूँ कि जिस तरह का पहले जो प्रदर्शन रहा है आम आदमी पार्टी का, उस तरह का बेहतरीन स्थिति नहीं है आम आदमी पार्टी के, और उसका फ़ायदा कहीं ना कहीं पे टेसिट वे में कांग्रेस लेके जा सकती है, इसलिए शायद कांग्रेस का मार्जिनल इम्प्रूवमेंट हो सकता है।
हम्म।
जहाँ बात आती है भारतीय जनता पार्टी की, मैं समझता हूँ कि और मैं इनके बात से सहमत हूँ कि बंगाल, यूपी और बिहार बहुत महत्वपूर्ण है भाजपा के लिए, और वहाँ पे कहीं ना कहीं पे तेज़ी से, खास करके बंगाल के परिपक्ष में अगर देखा जाए तो ते, तेज़ी से ग्राफ बढ़ रहा है बीजेपी का, और कुछ ही दिनों बाद म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन का इलेक्शन है बंगाल में, अगले साल फिर हाँ, और काफ़ी लोग भी शामिल हो रहे तृणमूल कांग्रेस से, अगले साल फिर बिहार का चुनाव है, तो नेचुरल है कि वो सब टेस्ट लेबोरेटरी है।
जी जी। जी। हम्म। हम्म। तमाम मंत्री भी शामिल हो रहे हैं।
पर मैं मानता हूँ कि नरेंद्र मोदी के जो जगन्नाथ है या फिर जो विजय रथ है वो थमा नहीं है और दिल्ली में बेशक वो आगे बढ़ रही है। आप देखना होगा कि कितने सीट मिलते हैं भारतीय जनता पार्टी को। सिंपल मेजोरिटी से मुझे लगता है कि ऊपर जा सकती है भाजपा, पर कितना मिलेगा उसके ऊपर वो दस तारीख को पता चलेगा।
चलिए जा सकती है आप आप मान रहे जी। चलिए जरा जरा संजीव जी संजीव जी क्यों तमाम लोग जो एक्सपर्ट हैं आपको कम करके आंक रहे हैं? और जैसे अरविंद केजरीवाल कहते हैं मुझे बहस करनी है तो आ, किरण बेदी से करनी है।
देखिए, सबसे पहले
जब उनसे सवाल किया जाता है अजय माकन तैयार हो गए हैं, आ, वो कहते हैं नहीं मुझे अजय माकन से बहस नहीं करनी। तो ऐसा क्यों है कि सारी पार्टियां इग्नोर कर रही हैं और ये दिखा रही हैं कि कांग्रेस कहीं लड़ाई में है ही नहीं? क्या इस बार की चुनाव की स्थिति रहने वाली है?
नहीं, यही चीज तो मैं जानना चाहता हूं कि जब बहस करने के लिए उन्होंने खुद, किरण बेदी ने खुद दस बार ट्वीट किया है कि भारत सभी पार्टियां मिल बैठ के डिस्कस करें, डिस्कशन करें, आज वो खुद पीछे हट रही हैं। और जहां तक कांग्रेस का सवाल है, जो हमारे मित्रगण बता रहे थे अभी कांग्रेस दिल्ली में बहुत अच्छे पोजीशन में है।
हम्म। हम्म।
और उनचास दिन जो अरविंद केजरीवाल जी का जो सरकार था उनचास दिन का
हम्म।
एक कहावत आपने सुना भी होगा कि काठ की हांडी बार बार नहीं चढ़ती है।
जी।
उनचास दिन में इन्होंने किया क्या है? धरना प्रदर्शन के अलावा क्या किया दिल्ली को?
तमाम लोग आपकी पार्टी छोड़ के जा रहे हैं, आप कह रहे हैं
दिल्ली नहीं मैं मैं मेरी मुझे
उसमें तो
बहुत अच्छी
मेरी बात को
उस
स्थिति है।
पूरा होना दीजिए पहले प्लीज़।
संजीव जी उसके आप सहयोगी हैं। उस चीज़ कुछ नहीं हुआ तो आप
मेरी बात
सहयोगी होने का हम सरकार में नहीं थे, हम सरकार में नहीं थे।
समर्थन दे रहे थे। नहीं नहीं आप समर्थन आपके समर्थन कांग्रेस के
हमने उनको बोला
जी आप आप अपने वादे पूरे कीजिए।
समर्थन से। अगर अगर आप कहते हैं संजीव जी संजीव जी सिर्फ़ एक बात आप
नहीं नहीं, मैं सरकार में, हम लोग सरकार
हम्म।
समझ सुने अगर आप कहते हैं कि उनचास दिन में कुछ नहीं हुआ और आप समर्थन देते रहे और समर्थन आपने जारी रखने का फैसला कर रखा था तो उसमें आपकी कोई ज़िम्मेदारी नहीं थी क्या?
नहीं जिम्मेदार
लोग पूछेंगे।
नहीं, हमने उनको मौका दिया, पूरा बिजली फ्री करेंगे, पानी फ्री करेंगे, लोगों को इतना इतना सहायता करेंगे, सुविधा देंगे, लेकिन वो सारे के सारे वादे धरे के धरे हो गए। बिजली फ्री किया, उसमें जनता का पैसा 200 करोड़ रुपया उन्होंने दिया कंपनियों को। तो किस, कौन सी बातें की आप बात करते हैं?
चलिए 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 अपनी बात आप जी जी।
जी।
और जहाँ तक किरण बेदी जी का सवाल है, मैं एक चीज बता देता हूँ, किरण बेदी जी शुरू से ही रणछोड़ रणछोड़ रही हैं, बोलती कुछ और है, करती कुछ और है।
जी। हम्म। हम्म।
इनका शुरू से ही ये नेचर रहा है।
जी।
पहले पहले तो पहले नहीं नहीं मैं अभी अभी एक, एक मिनट कांग्रेस में आता हूं मैं।
कांग्रेस का बताइए थोड़ा। जी। जी।
पहले तो इन्होंने पूरे भारत के
अपने विरोधी पे हमला बोलना चाहते हैं।
जी।
अपनी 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 जो अच्छाई है वो नहीं गिनाना चाहते।
नहीं, विरोधी पे हमला नहीं, वो हमला की बात नहीं, ये सच्चाई है, लोगों को जानना पड़ेगा।
जी। जी।
हम्म।
दिल्ली की जनता को पता होनी चाहिए कि हम जिसे इनकी कथनी और करनी में कितनी अंतर है।
जी।
हम्म।
तो सबसे बड़ा बात यह है कि किरण बेदी जी जो आज जो बोल रही हैं, उस दिन खुद जंतर मंतर पे अन्ना के दो चेले थे, एक अरविंद, एक तरफ अरविंद केजरीवाल, दूसरी तरफ किरण बेदी।
हम्म। जी।
आज दोनों के दोनों में पता नहीं इनके दोनों के बीच में क्या साठगांठ है, ये तो वही लोग बताएंगे ज्यादा अच्छे अच्छे तरीके से।
हम्म।
लेकिन ये तो सच्चाई है कि एक एक बाएं बैठती थी, एक दाएं बैठती थी, और दोनों का ही डिसीजन होता था।
हम्म। हम्म।
इन्होंने पार्लियामेंट के ऊपर इतना ज्यादा तंज कसे, बहुत सारी बातें बोली भारत के लोकतंत्र के ऊपर।
आप कहना क्या चाह रहे हैं कि क्या कहा आपने कहा वो भागती है छोड़ के?
आज भाजपा ने उन्हीं को प्रेजेंट किया है। ऐसा लगा कि हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी का रैली जब फेल होने लगा दिल्ली के अंदर में, लोग जब इनको पता चलने लगा कि इन्होंने सात महीने में क्या किया है, कोई भी चीज पे कंट्रोल नहीं किया।
हम्म। राहुल गांधी की रैली अगर इतनी सफल हो रही है तो सिर्फ दो रैली दिल्ली में क्यों करवा रहे हैं आप? इस बार पूरा आपने सोनिया गांधी, राहुल गांधी को इस कैंपेनिंग से बाहर रखा हुआ है, वजह इसके पीछे क्या है? दूसरा, आपकी पार्टी के जो तमाम दिग्गज नेता जो छोड़ के जा रहे हैं उसके बारे में भी कुछ बताइए।
नहीं नहीं, बिल्कुल बाहर नहीं, अभी तो हमारे दो रैली की तो फाइनलाइज हुआ है, और भी ऐसा नहीं है कि सोनिया जी राहुल जी का दो रैली ही होगा,
अच्छा कांग्रेस के कांग्रेस के
जी।
ऐसा नहीं, अभी दो रैली
और भी रानियाँ।
नहीं नहीं सबसे नहीं सबसे बड़ी सबसे बड़ी बात है कि चाहे दो रैली करे है चाहे सौ रैली करे सौ रैली भी जहां पे किए हैं वहां पे भी तो कांग्रेस जीत हुई है।
फाइनलाइज हुआ है, आगे भी अभी क्या डिसीजन होगा पार्टी का वो
चाहे झारखंड हो चाहे जम्मू कश्मीर हो लगातार तो आप लोग चुनाव हार रहे हैं, लगातार तो आप लोग चुनाव हार रहे हैं।
ऐसा नहीं है। आप कैसे कह सकते हैं राहुल जी ने यूपी में आप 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 किसी भी चीज़ को उठा के देखिए नहीं।
झारखंड आप हारे हैं, जम्मू कश्मीर आप हारे हैं, राजस्थान आप हारे हैं, मध्य प्रदेश आप हारे हैं, छत्तीसगढ़ आप हारे हैं, महाराष्ट्र आप हारे हैं, गुजरात आप हारे हैं, लोकसभा चुनाव आप हारे हैं।
आप झारखंड में झारखंड में देखिए, झारखंड में अगर हम आप वो परसेंटेज ऑफ़ वोट उठा के देखिए, अगर हम जेएमएम के साथ जाते तो आज उनकी सरकार नहीं बनती। आप खुद आप खुद उठा के देखिए झारखंड की बातें।
तो एक करे, दो करे, दस करे, मतलब क्या है?
नहीं मतलब क्या मतलब लोगों को पता चल रहा है कि दिल्ली का विकास नहीं, अभी दिल्ली की बातें कर रहे हैं, आप लोगों को पता चल रहा है कि दिल्ली में एक साल में क्या समस्याएँ हुई हैं।
आपकी आपकी युवराज की रैली में तो कुर्सियां खाली रहती हैं, युवराज आने से पहले तो लोग भाग जाते हैं, भाग जाते हैं। आपके पार्ट आपके पार्टी ने अपने आप को रिवाइव करने के लिए क्या किया है?
बीजेपी के शासन में आप देखिए,
आपके पार्टी के दिग्गज लोग पलायन क्यों कर रहे हैं?
आज दिल्ली आज दिल्ली आज दिल्ली का विकास किसने किया है?
कृष्णा तीरथ क्यों भाग के गई है?
आज जितने भी फ्लाईओवर बने, जितने भी चीज़ हुआ है, वो सारा कांग्रेस का then है।
जो आपकी सांसद रही है वो भाग के क्यों गई है? क्यों भाग के गई है?
पंद्रह साल में कांग्रेस ने दिल्ली को कहाँ से कहाँ पहुँचा दिया है?
इन सब चीजों का जवाब तो कांग्रेस को देना पड़ेगा ना दिल्ली
नहीं, आप
यहाँ
चुनाव में।
भाजपा के, आप देखिए
बिल्कुल बिल्कुल एक आ, आ,
चले
मेरे मित्र
मुझे आ,
हिमांशु जी कुछ
भाई साहब
आ,
कहना चाह रहे हैं।
भाजपा के प्रवक्ता के तौर पर मत बोलिए।
मैं
प्रवक्ता के तौर पे नहीं बोल रहा हूं, सीधा सीधा
नहीं, आप आप जनरल, आप
चले जरा जरा
सवाल उठा रहा हूं।
सवाल उठाइए
आपके पार्टी के
हिमांशु जी कुछ
लेकिन
अंदर जो कमी है
बोलना चाह रहे हैं।
प्रवक्ता के तौर पे मत बोलिए।
चले
वो सबको दर्शा रहा हूं।
आप आप जो
चले
इसका
जो भी चीज़ें उठा
आ, आएँगे आएँगे।
मतलब ये नहीं है कि भाजपा के प्रवक्ता
रहे हैं,
ये
दत्ता साहब
के तरह
नहीं नहीं, आप
दत्ता
बोल
यहाँ पर
साहब दत्ता
रहा हूं।
यहाँ
जो जो भी चीज़ें
साहब दत्ता
पर एक ये
उठा रहे हैं, ये
साहब।
यहाँ यह
ये कंट्रो आप
जी जी जी
ये
मेरे भाजपा वाले बोले,
संजीव जी मैं आ रहा हूं आपके पास।
हम
पूछेंगे तो मुझे अच्छा लगेगा,
मैं
गंधारी की तरह तो
लेकिन
मैं आ रहा हूँ।
अन, गंधारी गंधारी की
आप एक बीच में जो सवाल उठा
मैं अब आपको पूरा
तरह अंधा
रहे हैं, वो
मौका मिलेगा संजीव जी पूरा मौका मिलेगा।
वे में तो रह, रह नहीं सकते ना।
देखिए, दिल्ली का
हिमांशु
यहाँ
विकास
जी कुछ पूछना चाह रहे
यहाँ
हमने
कृष्णा तीरथ भाग
हैं
यहाँ पर
के
किया है।
दत्ता
एक एक,
गई है कि नहीं, ये
साहब दत्ता साहब
एक मेरा
नहीं नहीं, दिल्ली
एक सेकंड।
हकीकत नहीं है।
यहाँ एक मैं संग
का विकास हमने किया है। दिल्ली का पंद्रह साल
संजीव जी एक सेकंड।
मेरा मेरा
में जो शीला जी ने विकास किया है, आज एक साल से दिल्ली रुकी पड़ी हुई है।
संजीव
जी जी
चले
उसके लिए आप
जहाँ के जहाँ एक
आ गए आ गए।
ही जिम्मेदार है,
सर
एक काम आप मुझे
आप ही जिम्मेदार है।
संजीव जी संजीव जी
बता दीजिए भाजपा
आपने ही आप आम,
आ गए।
के
आम आदमी पार्टी को
संजीव जी मौका आपको पूरा
शासन में। मुझे
समर्थन दिया था।
मिलेगा।
एक चीज़ गिना दीजिए कि दिल्ली में ये चीज़ हुआ है,
एक ठीक
नहीं यहाँ
खाली
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। जरा जरा जरा
यहाँ यहाँ
घोषणाएँ हो रही है।
हिमांशु जी आप जी।
यहाँ यहाँ पर एक सबसे अहम सवाल है जो इस बहस में उलझ के रह गया है या मुझे लग रहा है कि हो सकता है मैं गलत हूँ मुझे लग रहा है एक अहम कड़ी की ओर मीडिया ध्यान नहीं दे रहा है।
जी। हम्म।
मैं किरण बेदी जी का बहुत बड़ा समर्थक हूँ मैं उनका बहुत ज़्यादा आदर भी करता हूँ उनकी क्षमता पर कहीं कोई संदेह नहीं है।
हम्म।
लेकिन मुझे चूंकि मैं राजनीति की रणनीति से वाकिफ रहा हूँ नज़दीक से देखा हूँ मुझे एक बात समझ में नहीं आई कि अगर किरण बेदी जी इतने प्रभावशाली हैं जो भाजपा को जीत दिला सकती हैं भाजपा में नई जान फूंक सकती हैं तो कोई भी दल अपनी संख्या बढ़ाना चाहता है।
जी। हम्म। हम्म। हम्म।
जब संख्या बढ़ाना चाहता है तो वो ऐसे क्षेत्र में अपने सशक्त उम्मीदवार को उतारता है जहां उसको जीतने की उम्मीद नहीं थी।
हम्म।
कृष्णानगर सीट एक ऐसी सीट है जहां पर भाजपा अगर परंपरागत है और कोई भी खड़ा होता तो वो उम्मीदवार जीत सकता था।
परंपरागत सीट रही है। विजयी होता।
किरण बेदी जी अगर कहीं ऐसे जगह से उतरती जहां भाजपा के अपने सर्वेक्षण में वो सीट भाजपा के पक्ष में आता नहीं दिख रहा है तो ऐसे में भाजपा को यह ज्यादा लाभ मिलता कि एक ऐसी सीट जो कोई और नहीं जीत सकता था उनके तुर्ब के पत्ता वो सीट एक, क्योंकि एक एक संख्या महत्वपूर्ण होती है लोकतंत्र में।
हम्म। महत्वपूर्ण है बिल्कुल।
आपको ध्यान है कि वाजपेयी जी की सरकार एक वोट से हारी थी, तो एक बहुत बड़ा अहम सवाल है, अहम कड़ी है कि आखिर कृष्णानगर सीट से ही क्यों?
एक वोट से गई थी। हम्म। हम्म। इसका इसका
क्योंकि ऐसा नहीं है कि जो और भाजपा के सीट से
देखिए, मैं एक चीज़ आपको बताता हूँ,
जी।
जी
सॉरी इंटरप्ट कर रहा हूँ आपको, एक चीज़ मैं बताता हूँ, किरण बेदी दिल्ली के किसी भी सीट से खड़ी होती तो शायद उनकी जो पोजीशन वहाँ कृष्णा नगर से बनती वो कहीं नहीं बनने वाली थी।
जी।
ये तो साफ संकेत है, क्योंकि वो हर्षवर्धन जी का सीट था और हर्षवर्धन जी और पूरी की पूरी मशीनरीज जो बीजेपी की है एवं अन्य, सारा का सारा कंसंट्रेशन वो लोग कृष्णा नगर पर लगा रहे हैं कि ये प्रधानमंत्री की बेइज्जती ना हो जाए, बीजेपी अध्यक्ष की कहीं बेइज्जती ना हो जाए कि हमने किरण बेदी को लाके और चुनाव हरवा दिया। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है।
चलिए खैर इस पे दिल्ली जी दिल्ली इस पे
और जहां तक दिल्ली का, दिल्ली की जनता का सवाल है, दिल्ली की जनता अच्छी तरह से जानती है कि अरविंद केजरीवाल को भी देख ली, भाजपा को भी देख ली, सबको देख ली, लेकिन इनमें, इनमें किसी में भी, इनमें इन एक सबसे बड़ी बात है किरण जी, जैसे हमारे भाई साहब बता रहे थे कि एक हाई जंप ला के ऊपर से पैराशूट से उतार दिया, आपको क्यों जरूरत पड़ी आज?
जी। हम्म। तो आप कह रहे हैं आप, आप बहुमत में आ रहे हैं आप ये कह रहे हैं? हम्म। हम्म।
आपकी इतनी मोदी जी की, मोदी मोदी की गुणगान हो रही है, मोदी
नहीं, आप आप
एक
मोदी जी की।
आप आप मुझे लगता है देखिए दो,
बार नहीं नहीं अब देखिए संजीव जी एक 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 चीज़ मैं एक चीज़ पूछ रहा हूँ आपसे।
नहीं, अब मैं यही चीज जानना चाहता हूं, आपको एक बैग उनको लाके
ये तो बीजेपी के प्रवक्ता आपको कोई जवाब, जवाब
आप तो आप तो बोलने का इसलिए अधिकार नहीं रखते हैं
देखिए संजीव
देंगे।
आप मनमोहन सिंह को प्रधानमंत्री बना सकते हैं और आप आप किरण बेदी पे सवाल उठा रहे हैं।
संजीव जी संजीव संजीव जी ऐसा है संजीव संजीव जी ऐसा है मैं किसी पार्टी का प्रवक्ता नहीं हूं ना मैं किसी पार्टी विशेष के लिए बोल रहा हूं। क्योंकि आपकी आक्रामकता देखकर मैं बोलने के लिए मजबूर हो गया हूं। कांग्रेस की स्थिति मैंने झारखंड में देखी और झारखंड में स्थिति आज ये है कि, और मुझे लगता है कि लोकतंत्र के इतिहास में यह पहला अवसर होगा कि चुनाव बीते एक महीने से ऊपर हो गए, लेकिन वहां पर कांग्रेस ना अपने विधायक दल का नेता चुन पाई है, ना वहां पर वो उनके सचेतक नियुक्त हुए हैं। अब ऐसी कौन सी मजबूरी है, ये पार्टी ऐसी आखिर है क्या कि जो अपने विधायक दल का नेता नहीं चुन सकती है? और आप नैतिकता की बात करते हैं और आप ये बात करते हैं कि आप दिल्ली में देखिए ऐसा है, ऐसा है संजीव जी, आप अगर अपनी बात करें तो ज्यादा बेहतर है दूसरों की आप आप दूसरों की
नहीं, देखिए, नहीं, नैतिकता की बात मैं नहीं, मैं अपनी बात कर रहा हूं, मैं औरों की बात नहीं कर रहा हूं।
देखिए
आलोचना, दूसरे की आलोचना में अगर आप आए हैं तो आप कांग्रेस की बात करें, कांग्रेस ने क्या किया है, कांग्रेस कैसे की है, कांग्रेस आज आज के आ, आज के
जो, जो आप, आप नहीं, नहीं, जो उन्होंने क्वेश्चन जो उन्होंने राग छेड़ा कि ऐसा नहीं वैसा नहीं, बीजेपी ये बीजेपी वो और आम आदमी ऐसे, तो हम अपनी स्थिति को तो स्पष्ट
देखिए दिक्कत
आप अपनी स्थिति, कांग्रेस की क्या स्थिति है मैंने झारखंड में देखा।
करेंगे ना। आप दिल्ली की बात करने आए तो दिल्ली की बात करेंगे ना, पूरे झारखंड और पूरे देश की बात नहीं करेंगे ना।
आज आज के तारीख में भी आप विधायक दल के नेता नहीं चुन पा रहे हैं, जबकि छह छह विधायक आपके चुने गए हैं। अगर आप सबको पद दे देंगे तो छह के छहों को पद दे सकते हैं, बावजूद इसके आप विधायक दल के नेता नहीं चुन पा रहे हैं।
ऐसा नहीं है, वो प्रक्रिया है, हमारी नेता भी चुन जाएंगे, जल्दी से
आखिर ऐसी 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 कौन सी मजबूरी है कांग्रेस की?
चलिए वापस वापस जरा दिल्ली पे संजीव जी, दिल्ली दिल्ली में
जल्दी ये प्रक्रिया पूर्ण करें। हम लोग दिल्ली पे चुनाव की
नहीं, मैं
दिल्ली
बहस कर रहे हैं।
आपके कांग्रेस की स्थिति, आपके कांग्रेस की स्थिति मैं बता रहा हूं कि कांग्रेस में स्थिति क्या है।
में कांग्रेस पार्टी क्यों नहीं है मैम?
पूरे देश भर में ही तो इसी तरह की स्थिति है कांग्रेस की,
चले संजीव जी संजीव जी।
सवाल यह है कि
नहीं, पूरे
पूरे देश
आपको आपको आप
देश में
भर में।
जी,
देखिए, एक आप लोग एक सबसे
आपकी पार्टी की, आपकी
कांग्रेस की स्थिति ऐसी क्यों है?
कांग्रेस की स्थिति नहीं, हमारे जो, हमारे जो भी डिसीजंस हैं वो लिए जा रहे हैं
पार्टी की कमी अगर गिनाया जाए आपकी पार्टी की कमी अगर गिनाया जाए और
जी
और जल्द से जल्द इस पे फैसला लिया जाएगा, इसमें कोई वो नहीं है।
हकीकत अगर बताया जाए तो जो व्यक्ति हकीकत बता रहे हैं या फिर कमी गिना रहे हैं वो तो भाजपा
जी। आपके पार्टी में भी
हकीकत देखिए, आपको आपको हकीकत बताने के लिए आप खुद अभी अभी आप खुद ही बता रहे थे कि दिल्ली में हम बहुत अच्छे स्थिति में है।
के प्रवक्ता हो गए। वो तो भाजपा के प्रवक्ता हो जाते हैं या फिर किसी और पार्टी के प्रवक्ता हो जाते हैं। हकीकत अगर बताए तो।
आपने अभी ये चीज बताया कि नहीं बताया?
हकीकत आपने लोकसभा चुनाव हारने के बाद कांग्रेस वर्किंग कमेटी की समीक्षा बैठक अभी तक क्यों नहीं हुई है?
क्या बात कर रहे हैं, अभी कितना
नहीं नहीं
क्यों नहीं हुई है?
मीटिंग हुआ है, आप ऐसे
आपके प्रिलिमिनरी
चलिए कांग्रेस कांग्रेस
कैसे कह सकते हैं? अभी
सेशन
में चर्चा नहीं कर रहे
वर्किंग
पे आपके
दत्ता साहब।
कमेटी पहले हाल में हुआ है,
युवराज मिसिंग क्यों थे?
दत्ता साहब दत्ता साहब दत्ता साहब
कुछ दिन
आपके
दत्ता साहब
पहले हुआ है, कैसे आप कह सकते हैं
एआईसीसी के सेशन से
दत्ता साहब
ये चीज?
युवराज आपके युवराज मिसिंग क्यों
नहीं नहीं नहीं, आपको फिर
दत्ता साहब, आप
थे?
आपको फिर इस बात का
देखिए
क्यों मिसिंग थे?
ज्ञान ये पता
इस वक्त
वापस वापस वापस
नहीं है आपको फिर।
वापस आते हैं दिल्ली पे।
दिल्ली पे, खाली दिल्ली।
देखिए दिल्ली में दिल्ली में किरण बेदी को आप देखें, किरण बेदी कह रही हैं कि आरएसएस ने हिंदुस्तान को इकट्ठा रखा है, एकत्रित रखा है, वो एक राष्ट्रभक्त संगठन है।
नहीं नहीं, आप लोग, आपको पता नहीं है फिर।
तो यहाँ पे बीजेपी में दो दो कारण था किरण बेदी जो ये पूछ रहे हैं किरण बेदी क्यों और किरण बेदी क्यों नहीं, सवाल दोनों है। क्यों? इसलिए कि ये हालाँकि भाजपा की अंदरूनी रणनीति है, भाजपा के नेता ये नहीं बोलेंगे, लेकिन सब भाजपा के नेताओं को पता है कि इतने धड़े में भाजपा यहाँ बटी हुई थी, इतने यहाँ पे ज्यादा फैक्शनलिज्म था भाजपा में कि किसी भी एक को आगे उठाने पे बाकी जो धड़े थे वो बिल्कुल आ, कहीं ना कहीं भाजपा के लिए कठिनाई वो पैदा करते। और किरण बेदी के आने के बाद कम से कम भाजपा में, ठीक है, बाकी नेताओं में भी रोष हो सकता है कि अभी आप आए हैं तुरंत मुख्यमंत्री आप बन, बनाए जा रहे हैं या बनने, उनको उम्मीदवार घोषित किए जा रहे हैं, लेकिन कम से कम जो एक लार्जर फैक्शनलिज्म को भाजपा ने कंट्रोल करने का, नियंत्रण करने का किरण बेदी को लाके काम किया। स्वच्छ छवि और प्रशासनिक उनके उनके जो उनका जो अनुभव है उससे भी भाजपा को फायदा मिल सकता है। और केजरीवाल को काउंटर करने के लिए दिल्ली में नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री हैं, वो केजरीवाल के तरह की सियासत अगर करते तो शायद देश के लोगों जैसा उन्होंने इसको शायद उस शैली को, केजरीवाल के शैली को कौन बेहतर उसको काउंटर कर सकता है। तो मुझे लगा वो भी एक महत्वपूर्ण पहलू होगा इनके चयन में कि केजरीवाल को अगर काउंटर करना है, उनके सियासी जो जो शैली है उसको अगर काउंटर करना है, तो ये तमाम कारण रहे होंगे। लेकिन इसमें दिल्ली वाले को कम से कम अगर अगर भाजपा की जीत होती है तो कम से कम एक प्रशासनिक अनुभव का व्यक्ति मिलेगा।
जी। हम्म।
हालाँकि दिल्ली पूर्ण राज्य का दर्जा दिल्ली को प्राप्त नहीं है, यहाँ कानून नहीं है उनके हाथ में, यहाँ लैंड नहीं है उनके हाथ में, वो तमाम चीजें केंद्र सरकार के हाथ में है। यहाँ पे आप एक प्रशासक, एक अच्छे प्रशासक अगर आपके पास हो तो दिल्ली को आप बेहतर बना सकते हैं, दिल्ली को आप बेहतर कर सकते हैं।
बना सकते
और उसमें मुझे लगता है किरण बेदी की जो छवि है, किरण बेदी का जो अनुभव है, किरण बेदी का जो भी कुछ है, आप बीजेपी को छोड़ के अगर देखें, बीजेपी के अंदर क्या हो रहा है, उनके विरोध में टिकट कटा उसका क्या हो रहा है, अगर ये तमाम पार्टियों में हो रहा है, कांग्रेस में भी हो रहा है, कांग्रेस में कांग्रेस के अध्यक्ष चुनाव नहीं लड़ रहे हैं, बीजेपी के अध्यक्ष चुनाव नहीं लड़ पा रहे
हम्म।
नहीं, अध्यक्ष
हैं, आपको पता है। तो इसलिए ऐसा नहीं कि
अध्यक्ष हमारे यहाँ एक नियम निकला है कि कोई भी अध्यक्ष चुनाव नहीं लड़ेगा।
नहीं नहीं चलिए, आप आप आपके आप हो तो नियम हो, आप दूसरे का हो तो वहां पे
नहीं नहीं,
हिमांशु जी कुछ
हंगामा हो।
इसमें इसमें
कहें जल्दी।
जी
इसमें इसमें दिलीप जी मेरा एक थोड़ा सा ऑब्जेक्टिव एनालिसिस है, जिस चीज को मैं अगर ए पॉलिटिकल होकर सोचूं कि आखिर किरण बेदी जी को क्यों लाना पड़ा।
जी जी।
सेट असाइड पॉलिटिक्स, मे, मेरा मेरा नहीं मेरा मेरा जो आकलन है वो ये है कि इसलिए लाना, शायद मैं हो सकता है कि मोदी जी के दिल की बात और शाह जी के दिल की बात नहीं जानता हूँ, लेकिन मैं जितने एनालिसिस करके समझ पा रहा हूँ कि देखिए ऐसा है कि दिल्ली की कुछ ऐसी मांग है और जिस पर कि पिछले चुनाव के दौरान, चूँकि उस समय तक केंद्र में मोदी जी नहीं बैठे थे जब पिछली बार दिल्ली के विधानसभा के चुनाव हुए थे, उस समय मोदी जी ने भी और भाजपा ने भी ये दिल्ली की जनता से ये वादा किया था कि हम पुनर्राज्य की, की करेंगे, हम बिजली सस्ती करेंगे और तमाम तरह की वो चीजें की थी जो सत्ता में आने के बाद अब मोदी जी को ये लग रहा है कि नहीं, ये संभव नहीं है, ये किया नहीं जा सकता है।
मैंने वही कहा। जी। जी।
और अगर मोदी जी फ्रंट पे होते तो उन वादों पर जवाब देना पड़ता, सफाई देनी पड़ती, और मोदी जी खुद जानते हैं कि ये अब संभव नहीं है, क्योंकि आप जब सत्ता से बाहर रहते हैं तो विपक्ष में होने के कारण आप तमाम ऐसी चीजें भी कहते हैं, हो सकता है जानबूझकर भी या हो सकता है अज्ञानतावश, क्योंकि सत्ता की मजबूरी और नियम कायदों से आप वाकिफ नहीं होते हैं, तो आप ऐसी बातें करते हैं जो संभव नहीं होता है। मोदी जी चूँकि जानते हैं कि दिल्ली को पुनर्राज्य का दर्जा नहीं दिया जा सकता है टेक्निकल रीजन से, क्योंकि विश्व के तमाम जितने भी बड़े देश हैं उनकी राजधानी सभी वो केंद्र शासित ही हैं, क्योंकि केंद्र सरकार दिल्ली सरकार के किराएदार नहीं बन सकती है।
हम्म।
ये तमाम चीजें हैं जो हमको लग रहा है कि मोदी जी को ये लगा होगा कि अगर हम चुनाव प्रचार में जाते हैं और मोदी जी की स्टाइल रही है कि वो किसी चीज पर चुप्पी नहीं साध पाते हैं, या साधना उनके स्वभाव में नहीं है, उनकी राजनीतिक शैली में नहीं है, तो उनको ये लगा होगा कि बेहतर है कि हम इससे अपने को विड्रॉ कर ले ताकि हमको जवाब ना देना पड़े, और अगर कुछ गलत हमने वादे कर दिए तो वो पूरा नहीं कर पाएँगे तो हमारे लिए एक बड़ी इंप्रेसिव सिचुएशन होगी जो मोदी जी के इमेज के खिलाफ जाएगा। मुझे लग रहा है एक रणनीतिक वजह यह भी हो सकती है ताकि किरण बेदी जी को लाया गया।
चलिए अब फिलहाल एक छोटे से ब्रेक के लिए हमें यहाँ पर रुकना पड़ रहा है और दूसरे मुद्दे की तरफ हम जाएँगे। अब देखना यह है कि भाई अब जैसे जैसे सियासी गर्मी बढ़ रही है, दावे और वादे दोनों ही देखने को मिलेंगे, लेकिन नतीजे 10 फरवरी को आएँगे। देखते हैं किसके दावे में कितना दम है। छोटे से ब्रेक के बाद आज का दूसरा मुद्दा, Guinness book of world record में भारत प्रधानमंत्री की जनधन योजना आ गई है, कैसे, उसके क्या कुछ मतलब हम निकाल सकते हैं, इस पर चर्चा छोटे से ब्रेक के बाद।
घटना चक्र में ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। तमाम खास मेहमान हमारे साथ बने हुए हैं। दूसरा हमारा मुद्दा है जन धन योजना। बड़ी कामयाबी भारत सरकार की इस मुहिम को मिली है और आपको बता दें कि 11 करोड़ लोगों से ज़्यादा लोगों ने अपने बैंक में साढ़े ग्यारह करोड़ करीब लोगों ने खाते खुलवाए हैं और ये अपने आप में वर्ल्ड रिकॉर्ड है। Guinness book of world record में इसको दर्ज किया जा रहा है। इसके क्या कुछ मायने हैं और इससे क्या वाकई में अर्थव्यवस्था की तस्वीर बदलेगी, सुधरेगी, इस पर हम चर्चा करने जा रहे हैं। तमाम खास मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं। प्रोफेसर एस के दत्ता हैं हमारे साथ, अर्थशास्त्री हमारे साथ संजीव कुमार जी हैं, नेता कांग्रेस पार्टी के, हमारे साथ हिमांशु शेखर जी हैं वरिष्ठ पत्रकार, हमारे साथ दिलीप के सिंह मौजूद हैं वरिष्ठ पत्रकार और ग्रुप एडिटर Jain Tv के। आप सभी का स्वागत है। और सबसे पहला सवाल दत्ता साहब आपसे, ये एक बहुत एम्बिशियस प्रोजेक्ट था प्रधानमंत्री का और इसमें जिस तरह से कम समय में 26 जनवरी तक के लिए 7 करोड़ से 8 करोड़ लोगों तक का टारगेट रखा गया था, लेकिन अभी तक जो आंकड़े आ रहे हैं साढ़े ग्यारह करोड़, बड़ी सफलता मिली है। क्या कुछ इससे अर्थव्यवस्था की तस्वीर किस तरीके से बदलने वाली है, क्या कुछ इसके फायदे होंगे, ये जरा हमारे दर्शकों को बताइए।
नहीं, ये अपने आप में बहुत बड़ी उपलब्धि है, क्योंकि साढ़े ग्यारह करोड़ के आसपास लोगों ने अगर अपना नया खाता अगर खोला है प्रधानमंत्री जनधन योजना के माध्यम से, ये अपने आप में भारत जैसे विशाल देश के लिए एक ऐतिहासिक कदम है और बहुत बड़ी उपलब्धि है।
हम्म, हम्म,
और बेशक अगर आंकड़े अगर सही हैं तो मैं समझता हूँ कि दुनिया का सबसे बड़ा योजना है ये और सबसे बड़ा पब्लिक पार्टिसिपेशन का स्कीम है।
हम्म, हम्म,
और उस तरह से Guinness book of world record में बेशक ये दर्शा एक तरह से दर्ज किया जा सकता है और वर्ल्ड रिकॉर्ड बन भी सकता है।
हम्म, जी।
मूलतः सवाल यहाँ पे ये है कि आखिर बेनिफिशियरीज कौन हैं और बेनिफिट्स किसको मिलने जा रहा है इससे।
हम्म, हम्म,
ये जनधन योजना का जो प्रावधान है वो प्रावधान के मुताबिक डायरेक्ट कोरिलेशन है बैंक का, जो गरीब से गरीब और वंचित जो लोग हैं उनके साथ।
हम्म,
बीच में किसी तरह के बिचौली नहीं है, किसी तरह के इंटरमीडिएटरीज नहीं है, जो जो अक्सर तमाम चीज़ों में अटकलें देते हैं या फिर अड़ंगा डालते हैं।
हम्म,
यहाँ पे जो बैंक की जो रिलेशनशिप होगी वो जो गरीब वंचित जो इंसान है उसके साथ डायरेक्ट एक रिलेशनशिप होगा। और तमाम जितने सारे भारत सरकार के जितने सारे योजनाएँ हैं जो आर्थिक रूप से जो लोग वंचित हैं जिनके लिए स्पेशली किया जाता है या फिर जिनको दिया जाता है, वो आर्थिक योजनाएँ, तमाम योजनाओं का जो लाभ है वो बैंक खाता के माध्यम से उस व्यक्ति तक डायरेक्टली पहुंचेगा।
हम्म,
बीच में किसी तरह के इंटरमीडिएटरीज नहीं होंगे। अक्सर क्या होता था कि तमाम जितने सारे सेंट्रल योजनाएँ हैं, चाहे वो आप महात्मा गांधी नरेगा ही देख लीजिएगा या फिर आप नेहरू रोजगार योजना या फिर दीन हाँ, दीनदयाल उपाध्याय योजनाएँ, तमाम जितने सारे योजनाएँ हैं वहाँ पे स्टेट की जो मशीनरीज है वो इन्वॉल्व होते हैं, स्टेट ब्यूरोक्रेसीज इन्वॉल्व होते हैं, प्रदेश के सरकार इन्वॉल्व होती है और जो अनुदान दिया जाता है केंद्र के माध्यम से वो डायरेक्टली जनता पे नहीं पहुँचती हैं, वो इनडायरेक्ट वे में पहुँचती हैं।
हम्म, बड़े घोटाले सामने होते थे उसमें। हम्म,
स्टेट के ब्यूरोक्रेट्स ब्यूरोक्रेसी के माध्यम से और स्टेट सरकार गवर्नमेंट के माध्यम से। उससे क्या होता है कि कहीं ना कहीं पे भ्रष्टाचार आ जाता है और भ्रष्टाचार के चलते मतलब जो हकीकत में जो डायरेक्ट बेनिफिशरीज जिनको ये डायरेक्ट बेनिफिट मिलना चाहिए हकीकत में वो होता नहीं है। मसलन अगर सौ रुपये अगर केंद्रीय सरकार ने अगर एक तरह से छोड़ा अगर सौ रुपये पर यूनिट के हिसाब से वो सौ रुपये जब ज़मीन पे जब वो ग्रामीण इलाके में जो वो वंचित व्यक्ति है उसके पास जाते जाते इतने सारे चीज़ें आ जाते हैं और इतने सारे हार्डल्स होते हैं कि वो सौ रुपये शायद जाके हकीकत में जाके पाँच पैसा होता है या फिर एक पैसा होता है।
हर्डल्स होते थे।
तो डायरेक्टली जो जिस बेनिफिशरी जिसको मतलब कि सौ रुपये मिलना चाहिए था वो रियलिटी में उसको पाँच पैसा मिल रहा है या फिर एक पैसा मिल रहा है। तो उसके चलते जितने सारे सोशल योजनाएँ हैं जिसका मतलब आर्थिक दृष्टिकोण से जो वंचित लोग हैं जिनको इकोनॉमिक लैडर में ऊपर पे लाना है और एक इंक्लूसिव ग्रोथ बनाना है पूरे देश भर में वो हकीकत में हो नहीं पाता है।
हम्म हम्म।
और उसी के चलते भारत सरकार के जितने सारे विशाल जितने सारे योजनाएँ रहे हैं उनके जो मंसूबे हैं या फिर उनके जो बेसिकली जो मेन मकसद से जो किया जाता था एक सोशल क्लॉज को लेके एक सोशल इनिशिएटिव को लेके वो पूरा नहीं हो पाता था और रियलिटी में बहुत सारे ऐसे योजनाएँ इतना ज़्यादा पेचीदा हो जाता था या फिर इतना सारा भ्रष्टाचार का आरोप लग जाता था कि अंत में उनको बंद करना पड़ता था या फिर एक तरह से मतलब अनयूटिलाइज्ड होता था चीज़ें और उसके चलते ये सब चीज़ें आ जाती थी।
वो पूरा नहीं हो पाता था।
आज ये जनधन योजना के माध्यम से जितने सारे सोशल जितने सारी योजनाएँ हैं वो सब चीज़ों को कहीं ना कहीं पे क्लब किया जाएगा। आ, आगे जाके आधार कार्ड वगैरह सारी चीज़ें इन सब के साथ क्लब होने जा रहा है। तो नेचुरल है कि एक डायरेक्ट ट्रांसफ़र का एक प्रावधान बनेगा।
हम्म।
जो आर्थिक दृष्टिकोण से सक्षम है वो उस प्रावधान में नहीं आएगा। जो आर्थिक दृष्टिकोण से वंचित है वो लोग उस प्रावधान में आ जाएँगे। और कहीं ना कहीं पे स्टेट का जो एक कनेक्टिविटी सरकार की जो एक कनेक्टिविटी या फिर स्टेट की जो एक कनेक्टिविटी होती है जनता के साथ वो कहीं ना कहीं पे सीधा वे में होगा ना कि इनडायरेक्ट रूट में।
मॉनिटरिंग आसान, मॉनिटरिंग भी आसान।
बहुत आसान हो जाएगी है।
आपसे जानना चाहेंगे सर हिमांशु जी कि इसमें दो तीन चीज़ें सबसे बड़ी कामयाबी देखने को मिल रही है। एक तो ये कि गरीब अब साहूकार से कर्ज लेने के बजाय बैंक से भी कर्ज ले सकता है।
नहीं, इसमें विपुल आप सवाल पूछे उससे पहले हाँ। मैं इसके प्लस और माइनस दोनों बताता हूँ।
जी।
जैसे हमारे मित्र कह रहे थे, मैं इनके कुछ बातों से बिल्कुल सहमत नहीं हूँ।
हम्म। हम्म।
मैं इसको तीन रूप में देखता हूँ। मैं ये मानता हूँ, ये कहते हुए अपनी बात शुरू करता हूँ कि ये मास्टर स्ट्रोक है, मोदी जी का ये मास्टर स्ट्रोक है और ये भारतीय व्यवस्था को बदलने के लिए भी मास्टर स्ट्रोक है। ये कई जगह सकारात्मक बदलाव आएगा तो कई जगह नकारात्मक बदलाव भी आएगा। इसके देखिए तीनों इंपैक्ट हैं, सोशल, पॉलिटिकल एंड इकोनॉमी।
सोशल इंपैक्ट ये है कि जैसे दिलीप जी ने कहा कि एक एक्सीडेंटल पॉलिसी है, सोशल सिक्योरिटी ये है कि उनको महाजन के पास नहीं जाना पड़ेगा, सोशल सिक्योरिटी ये है कि वो भारत की अर्थव्यवस्था के मुख्य धारा में जुड़ गए, ये तो उनकी सोशल सिक्योरिटी है।
जुड़ गए। हम्म।
इकोनॉमी ये है कि वो सीधे उनको किसी अब जाल में नहीं फंसना है, जिस तरह से नागपुर में या विदर्भ में जिस तरह से किसानों के साथ बातें हुई, वो उनको महाजन के पास जाना पड़ता है। हमारे यहाँ कम से कम अब तक आज़ादी के बाद एक लाख से ज़्यादा किसान आत्महत्या कर चुके हैं। तो ऐसी परिस्थितियों से अब हम बच सकते हैं। इसका पॉलिटिकल ये है, अगर इसको पॉलिटिकल चश्मे से हम देखें तो पॉलिटिकल ये है कि जिस तरीके से अभी मध्यम वर्ग और उच्च वर्ग भाजपा के साथ जुड़ा हुआ है, ऐसी मान्यता है, मीडिया ये मानता है, हम लोग भी ये मानते हैं कि मध्यम वर्ग और उच्च वर्ग अभी जुड़ा हुआ है, नीचे का तबका अब भी कांग्रेस और क्षेत्रीय पार्टियों से जुड़ा हुआ है। तो ये जो योजना है ये मेनली टारगेट करता है ऐसे ही लोगों को जो भाजपा का कैडर नहीं है, जो भाजपा के साथ अभी जुड़ा हुआ नहीं है। ऐसे लोगों के अकाउंट में अगर सीधे मोदी जी के सरकार में जाता है पैसे, तो उनको ये बात समझ में आएगी कि अभी तक साठ साल तक, पैंसठ साल तक जो सरकारें थी उससे हमको क्या मिला, क्योंकि इनडायरेक्ट चीजें जब मिलती है तो उसका लाभ आपको परिलक्षित नहीं होता है।
नहीं होता है।
ये सीधे तौर पर जब मिलेगा तो उनको ये लगेगा कि अरे मोदी जी ने तो चमत्कार कर दिया, अब तक पैंसठ साल तक जो नहीं हुआ वो मोदी जी ने किया। ये तो वो है, ये पॉलिटिकल चश्मे से हम चीजों को देख रहे हैं।
ठीक है, नकारात्मक क्या है?
लेकिन इसका नकारात्मक पक्ष ये है जो दत्ता साहब बोल रहे थे कि देखिए ये फेडरल सिस्टम है, ये संघीय ढांचे पे हमारा देश चलता है।
हाँ। हम्म। हम्म।
आप राज्यों को इस स्कीम से, राज्यों को पूरी स्ट्रीम लाइन से अलग कर देंगे।
हम्म।
अब कौन भ्रष्ट है कौन भ्रष्ट नहीं है इसका सर्टिफिकेट देना केंद्र सरकार का काम नहीं है।
हम्म।
ये राज्य की लोकतंत्र में जनता तय करती है कि कौन भ्रष्ट है, कौन काबिल है, कौन नाकाबिल है। ये आपको सेंटर को ये सर्टिफिकेट देने का कोई अधिकार नहीं है। सेंटर ये कैसे तय कर सकती है कि अमुक राज्य भ्रष्ट है या राज्यों में भ्रष्टाचार है, इसलिए हम ऐसी योजनाएँ शुरू करेंगे कि वो केंद्र से सीधे लोगों तक पहुँचे, राज्य सरकार की भूमिका ही ना हो। तो फिर आखिर कहीं ना कहीं संघीय ढांचे पर भी प्रहार होगा। इसलिए हमको लग रहा है कि ये चीजें, ये अब इसको मॉनिटर किया जा सकता है, ये क्योंकि जी जी
मैं, मैं, मैं इसमें क्रॉस क्वेश्चन है मेरा आपसे कि ये काम तो जो राज्य की अपनी योजनाएँ हैं वो राज्य भी उसका फायदा उठा सकते हैं कि सब राज्य के पास मोहम्मद
जी नहीं, सवाल सवाल ये नहीं है। सवाल देखिए, सबसे अहम सवाल ये है कि केंद्र के पास जो पैसे आते हैं उसमें राज्य के लोगों का भी अंश होता है।
बिल्कुल।
केंद्र कहीं बाहर से पैराट्रूप पैरासूट से पैसे नहीं उतर रहे हैं, वो राज्य के जो हमसे इनकम टैक्स लिया जाता है, या किसी राज्य के लोगों से इनकम टैक्स लिया जाता है, तमाम तरह के टैक्स लिए जाते हैं, वो तो राज्यों से भी तो आते हैं। तो वो राज्यों के जो पैसे हैं वो केंद्र ये तय करे कि राज्य सरकार को आप अधिकार न दें, उस पैसे पर निर्णय करेगा, ठीक है राज्य सरकार जो करेगी, लेकिन केंद्र के जो पैसे हैं वो राज्यों का समुचित सबका हिस्सा है उसमें। आप राज्य राज्य सरकार को अब इसमें यह है कि किसी एक नई शुरुआत है, इसकी आलोचना करने की बजाय मेरी सलाह यह है कि इस संघीय ढांचे को प्रहार न हो, इसको किस तरीके से
मैं मैं लेकिन आपको मैं मैं आपके स्तर को इसलिए नहीं समझ पा रहा हूँ कि मान लीजिए कि गैस पे सब्सिडी जा रही है, उसमें वैसे भी भूमिका बहुत ज़्यादा राज्य सरकार की होती नहीं है।
जी जी नहीं नहीं गैस के हम सोशल हम सोशल सेक्टर की बात कर रहे हैं, कैसे गैस और पेट्रोल और इस तरह की चीज़ें कोई जैसे जैसे आप ये देखिए, आप कई तरह की स्कीम्स होती हैं, जैसे छात्रों को छात्रवृत्ति मिलती है, एस टी एस सी बच्चों को छात्रवृत्ति मिलती है, ये राज्य की भी स्कीम चलते हैं और केंद्र की भी स्कीम चलती है।
मा- मैं मैं हाँ। या या मान लीजिए मान लीजिए खाद पर सब्सिडी देनी है। जी। हाँ। हम्म। हम्म।
अब केंद्र की स्कीम के पैसे आप सीधे छात्र को अकाउंट में दे रहे हैं।
हम्म।
इस सोशल सिक्योरिटी के भी कई देखिए, ये चीजें केवल पेट्रोल डीजल विषय नहीं है, ये जो इन लोगों के लिए, जैसे लोगों के लिए ये बैंक खाते खोले गए हैं या जिन लोगों ने खोला है, उनको पेट्रोल डीजल से बहुत ज्यादा मतलब नहीं है। वो बहुत कम लोग होंगे जो गैस घर में जलाते होंगे, वो गाँव से या जंगल से लकड़ी लाते हैं जिनके और खाना बनाते हैं, उनको गैस से मतलब ही नहीं है।
नहीं। हम्म। लग हम्म।
काफी सारे लोगों को अकाउंट खोलने वालों को पता भी नहीं होगा गैस भी कोई चीज होती है।
लेकिन इसमें राज्यों को राज्यों को फ़ायदा भी तो होगा कि राज्य भी तमाम स्कीम चलाने
इस पे नहीं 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 नहीं
नहीं नहीं।
के बावजूद आखिरी
नहीं, फायदा से
इस पे इस पे
वर्ष तक नहीं।
ज्यादा मेरा ये सवाल, मेरी ये आशंका है,
इसमें नहीं नहीं
मैं एक
सवाल नहीं है, मेरी आशंका है कि
नहीं नहीं नहीं
मैं एक चीज़
ये संघीय
मैं इस
इसमें रखना चाहता
ढांचे पर कहीं ना
चीज
हूँ।
कहीं
और और क्या कुछ नकारात्मक चीज़ें आपको
मैं इस चीज मैं इस मैं मैं
मैं एक चीज़ इसमें
कुछ लग रही हैं?
इस
रख, बोलना चाहता हूँ।
नहीं, इसमें नकारात्मक बहुत ज्यादा नहीं है। मेरा यह है कि
नहीं नहीं,
ढांचे
संघीय ढांचे की आशंका
नकारात्मक कैसे नहीं है?
पर कोई प्रहार ना हो।
को अगर कोई तरीका होगा,
हम्म।
मैं यही चीज़ जानना चाहता हूँ कि
जी।
ये इस पे ये इस पे
नकारात्मक कैसे नहीं है, जरा मुझे इसका
मैं मैं आ रहा हूँ आपके पास संजीव
इस पे
जी, जी, आप
जी आ रहा हूँ।
इस पे
बताइए, आप बताइए नकारात्मक क्या
मैं आ रहा हूँ।
इस पे इस पे इस पे इस
है, आप बता दें, हो सकता है।
आप ये चीज़ बताइए कि जो स्टेट, जो भी
पे इस पे जो एक सेकंड
जरा संजीव जी एक एक
राज्य,
जो सेंटर स्टेट रिलेशनशिप की जो बात आपने
एक मैं आपको आ रहा हूँ आपको।
जो भी भारत,
आपने उठाया है
जी जी।
हम्म।
और उस पे जो आपने कहा है कि हो सकता है कि स्टेट के जो अधिकार है उस पे कहीं ना कहीं पे एक, एक तरह से अंकुश लग सकता है। हमें बजटरी एलोकेशन देखना पड़ेगा, केंद्रीय बजटरी एलोकेशन। केंद्रीय बजटरी एलोकेशन के माध्यम से तमाम जितने सारे सेंट्रल स्कीम्स होते हैं वो सेंट्रल स्कीम्स को एक तरह से डायरेक्ट किया जाता है स्टेट के मशीनरी के माध्यम से। अनुदान जो होता है वो 100 परसेंट केंद्र के तरफ से होता है अनुदान, उस पर स्टेट की कोई भूमिका नहीं होती है
हम्म।
नहीं नहीं नहीं।
सेंट्रल स्कीम्स पे। एक सेकेंड, दूसरी बात यह है कि तमाम बहुत प्रदेशों को सेंट्रल बजट के माध्यम से एड दिया जाता है, फाइनेंशियल एड दिया जाता है। बहुत सारे ऐसे स्कीम्स होते हैं जहाँ पे केंद्रीय सरकार के साथ साथ प्रदेश के सरकार की कहीं ना कहीं पे एक कोरिलेशन होती है। वो सब जितने सारे central legislated with participation of the state का जो स्कीम्स है वो सब चीज़ें इस योजना के माध्यम से इफेक्टेड नहीं हो रहा है। इसको शुरू में ही इसका स्पष्टीकरण कर दिया गया था।
अच्छा, इसमें एक सवाल जी, इसमें एक
सेंट्रल केवल जो सेंट्रल चीज़ें हैं, सेंट्रल चीज़ों का सही तरह से भुगतान हो और सही माध्यम में हो और जो हकीकत में जो जिनको मिलना चाहिए वहां तक जाए, उसके लिए ये चीज़ ये चीज़ किया गया है।
आखिरी व्यक्ति तक समाज के आखिरी व्यक्ति तक पहुँचे जी।
जहां अनुदान की जहां बात आती है, स्टेट के जो पॉपुलेशन के परसेंटेज के हिसाब से, साइज के परसेंटेज के हिसाब से जो केंद्रीय भंडार से जो अनुदान मिलता है वो तो एज it is बरकरार रहेगा बजटरी एलोकेशन में। दूसरी बात यहाँ पे ये भी आता है, जैसे आपने खाद्यान्न का आपने उठाया, फूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया के माध्यम से जो फूड की जो डिस्ट्रीब्यूशन होती है वो केंद्रीय लेजिस्लेशन के माध्यम से होता है। वो केंद्रीय स्कीम है।
हम्म।
वो state food corporation of India के भंडार में जो अनाज है उसका वो नहीं हो रहा है, उसका निगरानी नहीं हो रहा है या फिर उसका एलोकेशन
जी। हम्म।
एफसीआई ही स्टेट को भेजता है।
केंद्रीय केंद्रीय केंद्रीय
हम्म।
एफसीआई स्टेट को भेजता है, स्टेट
केंद्रीय सरकार नहीं कर रहे। जो एफसीआई के गोडाउन में जो चीजें हैं
चले। जी।
केंद्र भेजता है, राज्य सरकार करती है।
वहां केंद्रीय राज्य राज्य सरकार उस चीज की डिस्ट्रीब्यूशन करती है।
अब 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 अगर मान लीजिए कल के तारीख में इसी नक्शे कदम पर चलते हुए आप अगर मान लीजिए एक एक उदाहरण हम दे रहे हैं, जैसे सर्व शिक्षा अभियान है, सर्व शिक्षा अभियान में केंद्र सेंट्रली एडेड है, साठ अब शायद पचहत्तर और पच्चीस कर दिया गया है कि अब लेटेस्ट पोजीशन क्या है मुझे पता नहीं है,
हम्म। हम्म। हम्म।
नहीं, सिक्सटी और फोर्टी।
हम्म।
सिक्सटी फोर्टी कर दिया गया है। शुरुआत में जो शुरू हुआ था तो ये पचहत्तर पच्चीस था, धीरे धीरे चीजें हुई।
हम्म।
मेरा ये कहना है कि अगर जो सेंटर की, अगर जो दत्ता साहब कर रहे हैं, मेरी जानकारी इसमें अधूरी है, हो सकता है कि मुझे पूरी जानकारी नहीं है, लेकिन मेरी आशंका है कि अगर मान लीजिए जो ऐसे कोई स्कीम जिसमें सेंटर भी पचहत्तर परसेंट देता है और राज्य सरकार पच्चीस परसेंट देता है, उसमें जैसे बच्चों के खाने की बातें हैं, अगर कल के तारीख में केंद्र ये कहे कि नहीं बच्चों को हम अब मिड डे मील नहीं देंगे, उनके अकाउंट में ही पैसे डाल देंगे, तो ये एक कहीं ना कहीं एक निगेटिव माहौल बनाएगा।
हम्म। निगेटिव माहौल।
स्कूल इस,
देखिए
चलिए
राज्य स्कूल राज्य सरकार का
ये मैं एक मिनट बोलूं?
चलिए।
जी,
हाँ संजीव जी, आप आप आप, आप जी।
हाँ, इसमें ऐसा है कि जो भी पैसा जो डायरेक्ट आप डाल रहे हैं या जितने भी चीज आप कर रहे हैं, ये स्टेट को पूरा पूरा जो प्रोग्राम चल रहा है कि राज्य सरकार को नेगलेक्ट करके डायरेक्ट को डायरेक्ट अपने आप में एक डेटा बैंक तैयार करके इनके पास रखने की प्रोग्राम है।
हम्म। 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 हम्म।
जो मुझे जो जैसा लग रहा है।
मैं मैं संजीव जी मैं संजीव
वो तो आप लोगों ने भी मनरेगा मनरेगा मनरेगा
हाँ, एक मिनट,
संजीव जी एक सेकंड
क्या था,
एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, मैं मैं पूरा
एक सेकंड एक एक
मनरेगा क्या था,
बोल लेता हूँ दिलीप जी,
एक सेकंड
मनरेगा भी आप लोगों ने यही तो किया
मैं पूरा बोल
डायरेक्ट
एक
लेता हूँ।
था,
ट्रांसफर की
उसके
सेकंड खाली मैं
बात तो
बाद दूसरा, दूसरा,
सिर्फ़ सिर्फ़ एक सेकंड एक सेकंड
आप लोगों ने भी की थी,
दूसरा,
डीबीटी तो आपका नारा था।
डायरेक्ट ट्रांसफर की बात तो आप लोगों ने भी की थी,
एक सेकंड एक मैं सिर्फ़ मैं
नहीं नहीं दूसरा,
आपके मैनिफेस्टो में था वो चीज।
संजीव जी को मैं संजीव जी को मैं संजीव जी को सिर्फ़ एक बात याद करवा देना चाहता हूँ उसके बाद वो बोले कि कांग्रेस ने कहा है था जब ये योजना का लॉन्च किया गया था कि ये रीपैकेज कर दिया है मोदी में इसमें कुछ नया नहीं है ये तो हम पहले से कर रहे थे रीपैकेजिंग हुआ है।
नहीं रीपैकेज इसलिए नहीं क्रिटिसाइज नहीं नहीं क्रिटिसाइज क्रिटिसाइज कैसे कर रहे हैं इसका एक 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 एक
अब अब आप उसको क्रिटिसाइज कर रहे हैं तो पहले आप ये तय करिए कि वो
दिलीप जी, दिलीप जी,
मैं इसको इसको एक तरफ यही
संजीव जी
दिलीप जी, दिलीप जी, और उसके साथ
दिलीप जी मैं इसी चीज को मैं उसी पे आ रहा हूं,
जी
उसके साथ 2014 के जो कांग्रेस पार्टी के 2014 के जो कांग्रेस पार्टी के
मैं आ रहा हूं। आप खुद बताइए कि मनरेगा को इन, इनका मनरेगा को आज के डेट में क्या प्रोग्राम रख गया मनरेगा को
आपको आपको मैं दो तीन चीज़
कांग्रेस पार्टी के जो लोकसभा मैनिफेस्टो
मनरेगा के जो
दो तीन दो तीन
जो था,
हम लोगों को मनरेगा से
बातें हैं दो
कांग्रेस
कितने लोगों
तीन बातें गोकुल।
पार्टी के चुनावी मैनिफेस्टो,
को रोजगार मिला था भारत में,
जरा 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 चले चले एक एक
चुनावी
जरा
एक एक कर
गरीबी कितनी हटी थी ये बता दीजिए।
जरा जरा दो तीन बातें हैं इसकी सबसे अहम बातें हैं कि अच्छे प्रयास किए गए।
जी। हम्म।
कांग्रेस ने कहा कांग्रेस का दावा है ऑन रिकॉर्ड है कि ये हमारे प्रयास को रीपैकेज करके मोदी जी आगे भेज रहे हैं।
हम्म।
सवाल ये नहीं है कि कांग्रेस ने शुरू किया, बीजेपी ने शुरू किया, नरेंद्र मोदी ने शुरू किया, अच्छे प्रयास शुरू हुए।
हम्म।
सवाल ये है कि जो साढ़े ग्यारह करोड़ खाते खुले हैं, जिस तरह से बैंक्स को टारगेट दिए गए, क्या इस कितनी डुप्लीकेसी है इसमें, कितनी ज्यादा एक्यूरेसी है, इस पे अभी तक कोई आंकड़े हमारे पास नहीं है।
नहीं है।
तो सबसे पहली बात तो ये है जी,
ये भी कहीं अपने आप में घोटाला ना हो।
मैं उसी पे आ रहा था दिलीप जी, मैं उसी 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 चीज पे आ रहा था मैं।
मैं मैं सबसे पहली बात, सबसे सबसे पहली बात यह है।
हम्म।
जो दूसरी बात है, आप याद करें राजीव गांधी के उस बयान को, वो कहते थे कि केंद्र से जब हम एक रुपया भेजते हैं तो पंद्रह पैसा पहुंचता है, बीच में पचासी पैसा खा जाते हैं। तो कांग्रेस पार्टी के उसके बाद 25 साल के बाद राहुल गांधी भी वही कह रहे थे कि हम जब पैसा भेजते हैं वो बीच में बिचौलिए खा जाते हैं। तो अगर ऐसे बिचौलियों को रोकने के लिए कोई प्रयास किए गए, कांग्रेस ने भी किए और मोदी जी भी कर रहे हैं, तो मुझे लगता है कि उसमें कोई खामी नहीं है।
नहीं नहीं, मैं इसका मैं आप हम्म हम्म
ए, मैं, मैं, let me, लेकिन जब कांग्रेस उसको सपोर्ट करती है, अपोज करती है, तो कहती है कि भाई हमारे चीज को आप रिपैकेज कर रहे हैं। मेरा सवाल है कि जो फाइनेंशियल इंक्लूजन का जो एक लक्ष्य होगा कि चलिए आप लीकेज को तो रोक सकते हैं, मेरा सवाल यह है, मैं समझना भी चाह रहा हूं दत्ता साहब अगर बता पाए कि फाइनेंशियल इंक्लूजन जो फाइनेंशियल प्रोडक्ट्स हैं इन लोगों के लिए वो क्या है, एक्सेप्ट एक्सीडेंटल बेनिफिट, वो
हम्म। हम्म।
उसके अलावा कुछ भी नहीं है।
क्या प्रोडक्ट्स हैं जो जो इन लोगों के पास पहुंचेगा, जिससे कि गरीबों का फाइनेंशियल इंक्लूजन पूरे जो आपका इकोनॉमिक जो यूनिवर्स है इंडिया का उसमें होगा, वो कौन से प्रोडक्ट हैं? क्या उस प्रोडक्ट के बारे में कोई चीजें हैं दत्ता साहब जो आपको दिख रहा हो?
नहीं, एसेंशियल कमोडिटीज जितने सारे हैं वो एसेंशियल कमोडिटीज को क्लब कर दिया गया है। जैसे आपके केरोसिन हो गया, फिर आपके डीजल हो गया, उसके साथ आपके रस।
So you are betting, basically you are cutting the leakage.
No, it's not a question. No, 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 no. It is no, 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 no.
और क्या है, और क्या है,
It is not. It is not the question of cutting the leakage. Not at all.
और क्या कर रहे हैं?
It is. It is a direct way of connectivating, uh, connecting the things with the people. आप uh, जितने सारे आपके मतलब कि मिट्टी के
नहीं, जो फाइनेंशियल इंक्लूजन की, जी मेरा, मैं ये समझना चाहता हूं कि चूंकि आप विशेषज्ञ हैं कि ये फाइनेंशियल इंक्लूजन गरीबों का कैसे होता है इसमें।
आज आज सेबी की तरफ से भी एक स्टेटमेंट आई है और सेबी की तरफ से कहा गया है कि भारत में कहा जाता है कि म्यूचुअल फंड का पेनिट्रेशन लेवल जितना होना चाहिए बाकी मुल्कों के मुकाबले बहुत कम है।
जी।
तो जब इतने ज़्यादा खाते खुल सकते हैं तो उसके ज़रिए जोड़ करके हम म्यूचुअल फंड से लोगों को क्यों नहीं जोड़ सकते हैं? तो क्या आगे चल करके जो कम पढ़ा लिखा व्यक्ति है
नहीं आगे नहीं
मैं एक
या
नहीं आगे चल करके ये सब चीज़ों पे अटेम्प्ट किया जा सकता है।
चलिए संजीव जी कुछ कहना चाह रहे हैं।
मैं एक चीज यही, मैं अभी दिलीप जी मेरी बात को बीच में रोक दिए थे, मैं ये मैं यही चीज उठा रहा था कि जितने भी खाते खुले हैं इसमें सही कितने हैं और गलत कितने हैं, इसका एक इसका भी तो कोई आधार होना चाहिए।
हम्म बोलिए। हम्म हम्म
खाते तो खुले लेकिन इसे बेनिफिट कितनों को होगा, रियल में बेनिफिट किस कितनों को होगा।
संजीव जी
वो तो छह
आप एक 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 मिनट मुझे प्लीज बोलने दीजिए।
जी जी।
आप एक एक ही काम इसमें एक लाख रुपए का एक्सीडेंटल बेनिफिट आपने दे दिया, आपने उसके अलावा एक्सीडेंटल बेनिफिट के अलावा।
हम्म।
चलिए एक चीज़ तो शुरू हुआ संजीव जी।
नहीं नहीं, मैं मान रहा हूँ, ऐसा नहीं है कि मैं इसको क्रिटिसाइज नहीं कर रहा हूँ, बहुत ज्यादा क्रिटिसाइज नहीं कर रहा हूँ।
जी। आउटराइटली खारिज
अगर गरीबों के हित में कोई काम होगा तो हम क्रिटिसाइज क्यों करेंगे, लेकिन इसमें हमें यही कहना है कि इसमें और क्या-क्या होगा, क्योंकि देखिए हमारे द्वारा चलाए गई जो भी योजनाएं थी यूपीए वन यूपीए टू के द्वारा, वो भारत में बहुत हद तक गरीबों को फायदा मिला और उससे हम बहुत आगे, गरीबी रेखा से बहुत आगे आए। तो ये चीज हम जानना चाहते हैं, सिर्फ खाता खुलवाने से गरीबी ख-, खत्म होगी?
अच्छी बात तो यह है कि हिंदुस्तान से कोई एक पॉजिटिव गवर्नेंस में कोई एक स्टेप लिया गया जिसको जिसको Guinness book of world record में दर्ज किया गया है कि भाई हिंदुस्तान में ऐसी
नहीं, इसमें दिलीप दिलीप नहीं, इसमें दिलीप
नहीं,
चीज़ें आज भी अपने आप में एक इसको हम कई कई इसके पहलू हैं। एक पहलू ये भी है कि आज दुनिया भर में एक संदेश गया कि भारत में पंद्रह अगस्त से लेकर 26 जनवरी अब नहीं हुए हैं, इतने दिनों में साढ़े ग्यारह करोड़ लोगों ने खाते खुलवाए हैं।
खाते खोल लिए।
और ये साढ़े ग्यारह करोड़ हाउस होल्ड को एक लाख का एक्सीडेंटल बेनिफिट मिला है। तो ये जो दो संदेश भी गए हैं there is a positivity in this
नहीं
नहीं, इसमें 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 दिलीप जी ऐसा है,
उसमें जी।
देखिए, देखिए बहुत
आपके आपके और संजीव जी की जो सवाल था या आशंका जिसको हम कह सकते हैं कि ये सही है या गलत है, यही तो विपक्ष का काम है।
जी।
विपक्ष आज वो काम नहीं कर पा रही है। विपक्ष पता करे ना कि ये सही है कि गलत है।
नहीं, नहीं,
विपक्ष सिर्फ सिर्फ़ हवा में सवाल खड़े करने की बजाय ज़मीन पर, यही तो लोकतंत्र की ताकत है। आज विपक्ष को यह पता करना चाहिए कि ये सही है कि गलत है।
नहीं वो
अगर गलत है वो जनता के सामने लाए, और अगर सही है तो उसकी तारीफ़ करे।
नहीं और
नहीं, आप,
आप केवल सवाल खड़े करके एक तरफ़ तो आप अरविंद केजरीवाल को कहते हैं कि हिट एंड रन है, ये सवाल उठाते हैं भाग जाते हैं। अरे आप भी तो वही कर रहे हैं। आप अगर गलत है तो आप सवाल,
आप ये बताइए कि हमने हीट एंड रन बोला, आप,
नहीं दूसरी बात दूसरी बात
आप आपने आपने आपने
आप जो चीज को
संजीव जी।
ये कहा कि ये सही है कि गलत है।
उठा रहे हैं, मेरी बात को आप ध्यान दीजिए, आप अच्छी तरीके से सुनने की कोशिश कीजिए कि आपने बोला कि हिट एंड रन है,
नहीं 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 संजीव संजीव जी
जी,
आप खुद ये बात बोल रहे हैं। हम, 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 हम लोगों
इन्होंने नहीं कहा है कि हिट
आपने
उनचास
एंड रन
आपने
दिन में उनको
इन्होंने
आपने कहा कि ये सही है कि गलत है, ये कैसे पता चलेगा?
किसने बोला था इस्तीफा देने के लिए? ये ऐसा होता है भारत के
इन्होंने नहीं कहा इन्होंने इन्होंने
मेरा मेरा ये कहना है कि ये सही है या गलत है, ये आप विपक्ष का काम है
इतिहास में कि एक सीएम आए और राजपथ में 26 जनवरी के 3 दिन पहले
इन्होंने
पता करना।
साढ़े
इन्होंने
राजपथ में
ग्यारह
विपक्ष विपक्ष क्यों नहीं पता
पहले आके
करोड़
कर रहा है?
वहां पे और बैठ जाएं
विपक्ष अपनी भूमिका
नहीं
धरने
आप
क्यों नहीं अदा
पे।
आप ये
इन्होंने इन्होंने
कर रहा है?
आप किस बात की बात कर रहे
देखिए
नहीं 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 नहीं
हैं?
संजीव जी जरा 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 दत्ता साहब दत्ता साहब किसी भी सरकार ने यहाँ पे अक्सर ये हुआ है कि सरकार जब कोई टारगेट ये करता है कि ये टारगेट हमारा है, वहाँ तक अमूमन आपको ये शायद अब तक मुझे नहीं, मुझे याद नहीं है, हो
नहीं एक, एक यहाँ पे एक बहुत बड़ा कंफ्यूज यहाँ पे दिलीप
समय पर लक्ष्य नहीं पूरे होते।
सकता हो कि टारगेट को अचीव किया गया।
हम्म।
यहाँ टारगेट से ज़्यादा अचीव कर रहे हैं, इसलिए शंकाएँ होती हैं कि क्या बैंक्स ने अपने टारगेट को मीट करने के लिए कहीं इस तरह के खाते खुले हैं जो वाकई अगर साढ़े ग्यारह करोड़ जेन्युइन खाते खुले हैं जहाँ डुप्लीकेसी नहीं है। तो ये से वाकई इसको सराहनीय कदम कह सकते हैं। एक इसको सराहना बेहद ज़रूरी है कि एक बहुत ही बेहतरीन कामयाबी के तौर पे इसे देखा जा सकता है। लेकिन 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 नहीं एक सेकंड में, लेकिन लेकिन अगर अगर हमारे पास सरकार की तरफ़ से जिस तरह से अरुण जेटली आके बता रहे हैं कि इससे फाइनेंशियल इंक्लूजन होगा कैशलेस सोसाइटी के तरफ़ हम ट्रांसफॉर्म करेंगे हम उनसे ये चाहेंगे कि वो वित्त मंत्री के तौर पे देश को ये भी बताएँ कि कितनी डुप्लीकेसी है उसमें क्योंकि सारी चीज़ें ऑनलाइन है।
इसमें एक लाइन एक लाइन के लिए मैं रोकूँगा। दिलीप जी, आप जो आप हाँ हाँ।
हम्म।
उसमें डुप्लीकेसी है एक्यूरेसी क्या है इन चीज़ों के बारे में देश को बताना भी सरकार को चाहिए कि, कि ये जो
एक एक
लेकिन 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 इसे
खाते सारे
थोड़ा सी एक लाइन एक लाइन
जी
नहीं
दिलीप
बहुत बहुत बहुत
नहीं।
दिलीप जी आप दिलीप जी एक सेकंड एक सेकंड लूँगा।
समय समाप्त हो गया। जी।
जो प्रयास हुए हैं जिस तरह से Guinness book of world record में लिखा गया है इसमें इस प्रयास को सिर्फ़ एक किसी शायर की लाइन से अगर कहा जाए तो हम ये कह सकते हैं कौन कह सक कौन कहता है आसमान में सुराख नहीं हो सकते? एक पत्थर तो तबीयत से उछालो यारो।
चलिए बहुत अच्छी बात।
जी।
हाँ हाँ इस, इस
आपसे चलते चलते एक छोटा सा सवाल मेरा क्या वाकई में जो कैशलेस जो बाज़ार बनने की बात हो रही है वाकई में ये एक बड़ा कदम हो सकता है? क्योंकि सबके पास एटीएम एटीएम कार्ड
ये ये
देखिए
होगा ऐसे में
नहीं ये
कांग्रेस एक
ऐसे
शुरुआती
एक
जी ऐसे में नकली नोट की
प्लीज़ शुरुआत शुरुआती शुरुआती तौर पे इसका कहीं ना कहीं पे उस दिशा में हम लोग जाना शुरू किए हैं। ये एक पहला कदम है।
हम्म
आगे जाके देखना होगा कि ये योजना किस तरह से कामयाब होता है, उस हिसाब से फिर आगे की चीज़ें सोचा जा सकता है। एक जो कैशलेस इकोनॉमी की जो बात वित्त मंत्री कर रहे हैं, उस दिशा में बेशक ये एक संकेत है और बहुत बड़ा कदम है।
बड़ा कदम है।
अपने आप में बहुत बड़ी उपलब्धि है कि इतना बड़ा टारगेट को अचीव किया गया है।
चलिए
और जाते जाते सिर्फ़ इतना कह के जाता हूँ कि किसी भी बैंक पे जब खाता जब खोला जाता है, छानबीन के बिना नहीं खोला जाता है, इसलिए डुप्लीकेसी होने का सवाल ही नहीं होता।
जी। नहीं सवाल इसमें यह है कि एक परिवार में कितने लोगों ने खाता खुलवा लिया?
वो अलग चीज है, वो अलग चीज है, उसके लिए वो अलग
तो कि हम हम ये कैलकुलेट नहीं कर पाएँगे ग्यारह करोड़ परिवार हैं या
आप
चीज है, वो अलग चीज है,
बीस बाईस पच्चीस
नहीं अलग चीज़
उसके लिए
करोड़ परिवार चलिए
कैसे है? आप अलग चीज़ कैसे मान सकते हैं?
सेंसस बोर्ड है और पॉपुलेशन पॉपुलेशन के जो आपके सेंसस बोर्ड है उनके पास सारे रिकॉर्ड्स होते हैं, उन सब चीजों का तफ्तीश हो सकता है।
नहीं जो एक आंकड़े आए हैं कि 99 99.77 फीसद लोग हाउस होल्ड इसमें इंक्लूड हुए हैं।
अब इस पर इस पर शक हो सकता है, इस पर शक हो सकता है।
तो अगर क्या ये ये एक चीज़ है जी
There can be a monitoring monitoring mechanism for that, for a
जी।
चले
monitoring agency for that. वो मॉनिटर कर सकते हैं,
चलिए
लेकिन
पर
बहुत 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 बहुत
बहुत ही बहुत बेहतरीन
सीधा एकदम
शुक्रिया दत्ता साहब।
पहल है।
प्रश्न लगा देना उचित नहीं होगा।
संजीव जी आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। हिमांशु जी आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। दिलीप जी आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। निश्चित रूप से कुछ कमियाँ होंगी तो उनको सुधार के लिए कदम उठाना चाहिए, लेकिन अपने आप में एक बड़ा कदम है, Guinness book of world record में से रखा गया और आगे चले और इसका बेनिफिट वाकई में जो आखिरी आदमी है समाज का, हर तबके को मिल सके, इसी उम्मीद के साथ, इसी पॉजिटिव नोट के साथ इस कार्यक्रम को यहीं समाप्त करते हैं। तमाम बड़ी खबरों के लिए आप देखते रहिए Jain Tv. नमस्कार।